हेलो बच्चों R M S online classes में आपका स्वागत है। class twelfth maths चल रहा था, जिसमें कि हम लोग पार्ट वन वीडियो देख चुके हैं। पार्ट वन जो है inverse trigonometry function शुरू किए थे, जिसमें पार्ट वन वीडियो देख चुके हैं। जो बच्चे नहीं देखे हैं, वो पहले पार्ट वन देखें, इसके बाद पार्ट टू देखें। तो inverse trigonometry function तो यहाँ पर जो है ग्यारह तक फार्मूला हो चुका था, आज बारह नंबर से फार्मूला होगा। तो बारह नंबर में जो है पहला फार्मूला ध्यान दीजिए। पहला फार्मूला है क्या है, sine inverse x plus sine inverse y. क्या है, साइन इनवर्स वाई बराबर फार्मूला होता है sine inverse x root under one minus y square plus y root under one minus x square, one minus x square. ठीक है, अब दूसरा नंबर इसी का फार्मूला होता है, इसमें चार फार्मूला होगा, sine inverse x minus sine inverse y बराबर साइन इनवर्स, यहाँ पर सिर्फ माइनस हो जाएगा, root under one minus y square minus यहाँ पर y root under one minus x square. ठीक, और तीसरा नंबर इसी का फार्मूला है, cos inverse x plus cos inverse y बराबर कॉस इनवर्स एक्स वाई, यहाँ पर प्लस है तो क्या होगा, minus root under one minus x square into one minus y square. ठीक है, तो इसी प्रकार से तीसरा नंबर फॉर्मूला होगा, चौथा number cos inverse x minus cos inverse y बराबर क्या होगा, कॉस इनवर्स एक्स वाई, यहाँ माइनस है तो क्या होगा, plus root under one minus x square into one minus y square. ठीक है, तो इस तरह से ये चार फार्मूला हुआ। अब देखिए इसी को, इसको चारों को प्रूव करने के लिए चार एलेवंथ का ही फार्मूला है, जो कि आप लोग पढ़े होंगे, साइन ए प्लस बी, याद कीजिए तो पढ़े हैं, sine A into sine in A into cos B plus cos A into cos A into sine B, sine into cos B plus cos A into sine B. दूसरा नंबर इसी प्रकार था, साइन ए माइनस बी क्या होता है, sine A into cos B minus cos A into sine B. और तीसरा नंबर फार्मूला क्या है, कॉस ए प्लस बी क्या होता था, cos A into cos B और minus sine A into sine B. ठीक है, और चौथा नंबर फार्मूला है इसी का, कॉस ए माइनस बी बराबर क्या होता है, cos A into cos B अब प्लस, यहाँ पर माइनस है तो प्लस, यहाँ प्लस है तो माइनस, तो sine A into sine B.
तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये पहला फार्मूला से इसको, इससे जो है ये प्रूफ हो जाएगा, और दूसरा से इसको प्रूफ करना है, तीसरा से इसको करना है, और तीसरा से इसको, और चौथा को यहाँ चौथा के चौथा से करना है। तो इसी पर ध्यान दीजिएगा। देखिए हम पहला प्रूफ बता रहे हैं आप लोग को, पहला नंबर प्रूफ, पहला नंबर प्रूफ देखिए, पहला नंबर प्रूफ क्या करना है, पहला क्या है, साइन इनवर्स एक्स बराबर मान लेते हैं ए, क्योंकि ए में है तो ए में मान लेंगे। तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, साइन ए, एक्स बराबर क्या होगा, साइन ए। यहाँ पर एक्स बराबर साइन ए निकाले हैं। अब यहाँ पर देखिए इसमें साइन और कॉस भी चाहिए, कॉस बी और कॉस ए, तो यहाँ पर दोनों निकालना होगा। तो यहाँ पर पहले क्या निकालिए, कॉस ए निकालने बोलेंगे तो क्या होगा, root under one minus sine square A. ये फार्मूला किसका है, एलेवंथ का फार्मूला, सॉरी टेंथ में भी फार्मूला था ये सब। तो यहाँ पर कॉस ए निकाल लिए, तो यहाँ पर कॉस ए बराबर क्या लिख सकते हैं, root under one minus sine क्या होगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा। आ इसी प्रकार से दूसरा नंबर, इसी प्रकार से यहाँ पर क्या है, यहाँ पर देखिए साइन इनवर्स वाई, तो यहाँ पर साइन इनवर्स वाई मान लेंगे, तो क्या मानेंगे, साइन इनवर्स वाई बराबर बी मान लेते हैं। तो वाई बराबर क्या होगा, साइन बी, वाई बराबर साइन बी हो जाएगा। अब साइन बी है तो यहाँ पर कॉस बी निकालिए, कॉस बी बराबर क्या होगा, तो root under one minus sine square B हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए तो इसी प्रकार से आगे जो है क्या हो जाएगा, कॉस बी बराबर रूट अंडर, यहाँ साइन बी बराबर वाई, तो यहाँ साइन इस यहाँ वन होगा और साइन स्क्वायर है तो यहाँ पर स्क्वायर हो जाएगा वाई का स्क्वायर, ठीक है। तो इस प्रकार से निकाल लिए। अब यहाँ पर हम लोग जानते हैं, यहाँ पर लिखिएगा वी नो दैट, हम लोग जानते हैं, क्या जानते हैं, फॉर्मूला भी पढ़े हैं, sine A plus B is equal to क्या होता है, sine A into cos B plus cos A into sine B. तो यहाँ पर देखिए तो साइन ए प्लस बी, यहाँ पर साइन ए, देखिए साइन ए के जगह पर क्या रखेंगे, एक्स रखेंगे, तो एक्स रख दिए। और कॉस बी, कॉस बी क्या है, root under one minus y square plus cos A, cos A क्या है, root under one minus x square into यहाँ पर साइन बी, साइन बी कहाँ पर है, साइन बी यहाँ पर वाई है, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा क्या हो गया, sine A plus B बराबर क्या लिख सकते हैं, x root under one minus y square plus यहाँ आगे कर दीजिए y root under one minus x square. अब इसको इधर लेते आइए तो a plus b equal to simple में इधर आएगा तो किसमें हो जाएगा, इनवर्स में, sine inverse x into one minus y square plus y root under one minus x square. आई ए का मान क्या माने थे, देखिए तो यहाँ पर ए बराबर क्या है, साइन इनवर्स एक्स और बी बराबर साइन इनवर्स वाई। तो ए की जगह पर रख दीजिए साइन इनवर्स एक्स और यहाँ पर साइन इनवर्स क्या हो जाएगा वाई। तो यहाँ पर फॉर्मूला तैयार हो गया sine inverse x root under one minus y square plus y root under one minus x square. तो ये फार्मूला बन गया मेरा, तो ये फार्मूला तैयार हो गया। तो ये किसका फार्मूला हुआ, इलेवेंथ में जो फार्मूला था उसी से प्रूव किया है। तो इसी प्रकार से आप लोग दूसरा, तीसरा और चौथा नंबर टोटल फार्मूला को प्रूव कर सकते हैं, इसको ध्यान से देख लीजिएगा, ठीक है। तो एलेवेंथ का फार्मूला से हम ट्वेल्थ का फार्मूला प्रूव किए हैं बहुत सारा, तो एलेवेंथ का भी फार्मूला को आप लोग को दिमाग में रखना है और ट्वेल्थ का भी, ठीक है। तो इस प्रकार से इस चैप्टर को मुझे फार्मूला टोटल क्लियर हो क्लियर हो गया है, लेकिन थोड़ा सा और फार्मूला है कुछ, उसको ध्यान दीजिएगा जो कि यूज पड़ता है। तो यहाँ पर ध्यान रखना है, रूल है जो कि सिंपलेस्ट फॉर्म का रूल है, तो उसको ध्यान दीजिएगा। Simplest form, rule of simplest form, यहाँ पर लिख देते हैं रूल ऑफ सिंपलेस्ट फॉर्म क्या होता है। देखिए पहला, यदि a square minus x square रहे कहीं पर, a square minus x square, तो तब जो है क्या पुट करना है, x बराबर करना है ए साइन थीटा या ए कॉस थीटा, ये दोनों में से कुछ भी पुट कर सकते हैं। कहीं पर आपको दिया रहेगा ए, कहीं पर लिखा हुआ रहेगा root under a square minus x square, तो उसके जगह पर जो है एक्स के जगह पर हम क्या पुट करेंगे, ए साइन थीटा या ए कॉस थीटा। इसके बाद आगे हल करेंगे। तो हम सवाल बताएंगे तो बताएंगे आप लोग को, टेंशन नहीं लेना है। तो यहाँ पर दूसरा नंबर रूट अंडर, अगर दी कहीं पर लिखा रहे ए स्क्वायर माइनस, यहाँ पर जो है a square plus b square रहेगा मान लीजिए, तब क्या पुट कीजिएगा, तब जो है पुट करना है x बराबर क्या करना है ए टेन थीटा या फिर ए कॉट थीटा, ठीक है। और यहाँ पर पहले देखिए a square minus x square रहे तो क्या करना है, ए साइन थीटा या कॉस थीटा, और a square plus x square रहे तो उसमें ए टेन थीटा या कॉट थीटा, ठीक है। और एगो इसी प्रकार से है तीसरा नंबर कहता है यदि कहीं पर लिखा रहे x square minus a square, तब क्या पुट कीजिएगा, एक्स के जगह पर क्या पुट कीजिएगा बताइए तो। तो ए सेक थीटा, या क्या करना है ए सेक थीटा या ए कॉसेक थीटा, ठीक है। और सिंपलेस्ट फॉर्म में और तीन गो इसी का जो है एक तरह से है, तो यहाँ पर याद रखना है एगो और, जैसे कि कहीं पर लिखा रहेगा, यहाँ पर ए नहीं देके यहाँ पर कहीं पर लिख दिया वन एक्स स्क्वायर, इस तरह भी रहेगा तो फिर तब भी क्या पुट करना है, यहाँ पर जैसे वन रहेगा या ए स्क्वायर रहे एक्स स्क्वायर रहे, तो यहाँ ए था तो यहाँ ए लिए थे, यहाँ पर वन है या वन का स्क्वायर तो क्या हो जाएगा एक्स के बराबर एक, एक तो नहीं लिखते हैं तो डायरेक्ट पुट करेंगे क्या ए साइन थीटा, तो यहाँ पर क्या करेंगे one minus sine square theta हो जाएगा ना, तो कॉस स्क्वायर हो जाएगा, या फिर ए, ए नहीं करना है कॉस थीटा, यही दोनों में से एक तो करना है। और चौथा नंबर यदि कहीं पर लिखा रहे, यहाँ पर जैसे ए स्क्वायर था, यहाँ पर ए नहीं दे के क्या देगा, यहाँ पर वन दे देगा, यहाँ वन प्लस एक्स स्क्वायर रहे तब पुट क्या करना है अभी बताएं। यहाँ पर a square plus x square वाला हम क्या करते हैं ए टेन थीटा, तो यहाँ वन प्लस एक्स स्क्वायर वाला हम क्या पुट करेंगे, तो यहाँ पर पुट करेंगे एक्स बराबर सिर्फ यहाँ पर टेन थीटा या फिर कॉट थीटा या फिर कॉट थीटा। और छठा नंबर जो है यदि कहीं पर लिखा रहेगा रूट अंडर लिखा रहेगा, मान लीजिए एक्स स्क्वायर माइनस वन लिखा रहे, सिर्फ यही रहे, तब क्या पुट कीजिएगा, तब पुट करना है एक्स बराबर यहाँ पर x square minus a square था, x square minus x square में x square minus a square में क्या किए थे ए सेक थीटा या कॉसेक थीटा, और यहाँ पर जो है एक्स स्क्वायर माइनस वन रहे या ए स्क्वायर या x square minus a square रहे, तो वही हुआ। तो यहाँ पर क्या करना है, यहाँ ए था तो यहाँ ए लिए थे, लेकिन यहाँ पर वन है तो यहाँ पर वन नहीं लिखेंगे तो क्या हो जाएगा सिर्फ सेक थीटा पुट करेंगे या फिर क्या करेंगे कॉसेक थीटा, ठीक है। और ये छः हो गया। सातवां नंबर थोड़ा सा ध्यान दीजिए, और दो ठो है। यदि कहीं पर लिखा रहेगा मान लीजिए ए प्लस एक्स है या बटे ए माइनस एक्स है, या इसी को कहीं पर लिख दे आपको ए प्लस नहीं दे के माइनस दे दे ऊपर में और नीचे में दे देगा ए प्लस एक्स, तब जो है पुट करना है एक्स बराबर ए कॉस टू थीटा, एक्स बराबर a cos two theta put कीजिएगा। थीटा भी कीजिएगा चल जाएगा, लेकिन ए कॉस टू थीटा भी पुट कीजिएगा। और आठवां नंबर ध्यान दीजिए, यदि लिखा रहे रूट अंडर वन प्लस, यहाँ पर जैसे वन वाला लिए थे यहाँ पर भी लेंगे वन प्लस एक्स बटे वन माइनस एक्स, या फिर कहीं लिखा रहे वन माइनस एक्स बटे वन प्लस एक्स, तब जो है क्या पुट कीजिएगा, एक्स बराबर कॉस टू थीटा, या कॉस थीटा भी कर सकते हैं, कॉस टू थीटा या कॉस थीटा। तो इस प्रकार से टोटल फार्मूला हो गया आप लोग का क्लियर। लेकिन इसमें और कुछ फार्मूला है जिसको कि आप लोग को याद रखना है, तो उसको जो है याद रखना है, तो उसके लिए फार्मूला को हम लिख देते हैं ताकि आप लोग को कोई दिक्कत ना हो। इम्पोर्टेंट फार्मूला को देख लीजिए जो कि यूज पड़ता है इन्वर्स बनाते समय। हम देखिए टोटल को एक जगह करके दे रहे हैं, इस प्रकार से जो है आपको कहीं नहीं मिलेगा, इसीलिए आप लोग ध्यान से इस वीडियो को देखिए अच्छा से और शेयर भी क्या कीजिए। तो वन प्लस कॉस थीटा कहीं पर लिखा रहा है तो क्या होता है, two cos square theta by two, ठीक है। इसी में कहेगा वन माइनस कॉस थीटा, तो ये सब यूज पड़ेगा two sine square theta by two. और तीसरा नंबर कहेगा one plus cos two theta रहेगा, जैसे वन प्लस कॉस थीटा में क्या होता है, two cos square theta by two, यहाँ पर थीटा है तो थीटा बाई टू आधा हो गया, लेकिन यहाँ पर one plus cos two theta हो गया, यहाँ पर दो गुना है तो यहाँ पर थीटा हो जाएगा, तो टू कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा। अब पाँचवा चौथा नंबर देखिए, one plus sorry one minus cos two theta, तो इसमें देखिए यहाँ वन माइनस कॉस थीटा में क्या हो, थीटा बाई टू, तो यहाँ पर one minus cos two theta दो गुना हो गया एंगल, तो टू साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा सिर्फ, ठीक है। इसी प्रकार से छठा नंबर पाँचवा नंबर फार्मूला क्या होगा, जैसे कि साइन थीटा बराबर पढ़े होंगे एलेवेंथ में, sine theta by two into cos theta by two. इसी प्रकार से अगला जो है इसी में कहेगा साइन टू थीटा बराबर, तो यहाँ पर टू थीटा में यहाँ थीटा में थीटा बाई टू हो जाता है, यहाँ थीटा एंगल में दिया है साइन में तो थीटा बाई टू हो रहा है, सब में देखिए थीटा बाई टू हो रहा है, लेकिन यहाँ पर जब दुगुना हो जाता है एंगल थीटा की जगह टू थीटा, तो यहाँ पर एंगल आधा हो जाता है, यानी थीटा रह जाएगा, sine theta into cos theta. और सातवां नंबर इसी प्रकार से कहेगा कॉस थीटा, कॉस थीटा बराबर क्या होता है, cos square theta minus sine square theta. तो यहाँ पर आठवां नंबर इसी प्रकार से कहेगा कॉस टू थीटा बराबर, कॉस टू थीटा बराबर क्या होता है, यहाँ पर यहाँ पर थीटा बाई टू हो जाएगा ना, ठीक ठीक। यहाँ पर cos square theta minus sine square theta, ठीक है, ये आठ नंबर हो गया। और कुछ फार्मूला है एक दो ठो देख लीजिए।
नौवा नंबर फार्मूला देख लीजिए, सात आठ नौवा नंबर, ठीक, आठवां हो गया, नौवा नंबर देखिए तो अगर दी कहीं लिखा रहेगा साइन माइनस थीटा दे दे, क्या होता है? माइनस साइन थीटा। और कहीं लिखा रहेगा कॉस माइनस थीटा तो क्या हो जाएगा? कॉस थीटा। ये दोनों को भी याद रखना है, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है हम लोग टोटल फार्मूला को देख चुके हैं। तो इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं, अगले नेक्स्ट वीडियो से जो है आप लोग का प्रॉब्लम चलेगा। तो आप लोग जो है ध्यान से टोटल फार्मूला के एक बार अच्छे तरीका से देख के याद कर लेना है, इसके बाद जो है कोई दिक्कत नहीं होने वाला है आप लोग को, ठीक है। ये सिंपलेस्ट फॉर्म है, इसको भी दिमाग में रखना है टोटल बात को, और जितना भी फार्मूला बताए हैं टोटल को जो है दिमाग में रखना है, ठीक है। तो इसके बाद फिर हम नेक्स्ट वीडियो में जो है आप लोग का प्रॉब्लम शुरू करेंगे। तो इतना ही रहने देते हैं, धन्यवाद।